रसकार दोस्तों सकते आपका इस्टेटी फॉर्ट सिविल सिर्प्रसेश में एक निउस निकल के आ रहेगी बहिया उत्तर प्रदेश में मुक्वंत्री योगी आदितनाथ जी ने बोला है कि अगले 100 दिन के अंदर 36,000 जो रिक्तपद पड़े हुए हैं उनको आप जल्दी से जल्दी भरिए यानि कि जितनी भी वेकेंट पोजीशन है उसका अधियाचन जारी होना चाहिए बहुत जल्दी सरकार से आयोगों से मेरी ये रिक्वेस्ट है UPPSC, UPSSC कि भाया कई सारी पोस्ट शाहिद आरो में भी सर पड़ी हुई हैं आरो यारो में भी पड़ी हुई है कई सरी PCS के भी को बहुत डिपार्टमेंट में पड़े हुए हैं UPSSC में बहुत ज़्यादा स्रोचीजे चनती हैं प्लीज सर थोड़ा सा इस पे भी ध्यान दीजिए दुबारा सरकार बनी है तो ऐसे कई बार न्यूज में पिछली भार भी आया था सारे वादे सर पूरे नहीं हो पाए थे अभी भी सर बहुत उम्मीद है अब तो कर दीजिए प्लीज क्या कहिते हैं अब लोग 36,000 वेकेंसी जितने भी रिक्तपद पड़े हैं सारे जो है इतने दिन में भरे जा सकते हैं पलस आपकी जो जो भी डिमांड ओ प्लीज यहां पे जरूर बताईए UPPS में भी बहुत सारी चीज़े सुधारने के लिए अभी भी हैं अगर सर थोड़ा सा उस पर ध्यान देतने तो बहुत सारे उनके भी केस पेंडिंग हैं जैसे कि स्केलिंग मॉटरेशन वाला आप 2021 में समस्या है कि क्लियर होगी वह होगी कि नहीं होगी तो कि उसमें तो दियाता है इस पर requirement उससे पहले लिक दिया था नोटिफिकेशन में फिर भी फॉलो नहीं किया था एज रिलेक्शेशन नहीं मिला है उत्तर प्रदेश के जितने भी student है EWS में भी आप समझ लिजे EWS में Age Relaxation ही नहीं दिया है तो फायदा क्या है बताईए आप एक और चीज़े आयोग ने खुद माना था भी थोड़े दिन पहले Official Answer की जारगी थी 1920 की करीबन 30-30 सवाल तो उनको जो है अटाने पड़े हैं ये बड़ी समस्या है हर बार जब PCS का पेपर होता है तो GS में CSET में कुछ ऐसे सवाल होते हैं जिनके एक से ज़्यादा आंसर होते हैं या फिर उसमें कुछ ना कुछ Translation error होती है हिंदी में CSET में तो काफी ज़्यादा हो जाते हैं GS में भी होते हैं जिसकी वज़े से students को बहुत परिशानियों करना पड़ता है तो प्लीज सर जी उस पे भी कुछ ना कुछ जरूर संज्यान लेना चाहिए आयोग को क्या कहिते हो भी आपनी अपनी बात खुदी आप बोल दो क्योंकि यहां पे बागी आप लोग मुझसे वाटसेप पे तो पूरे दिन कुकु कुकु करते रहते हैं यहां भी थोड़ा लिखा करिए क्योंकि यह जो चैनल में वीडियो जाता है उसमें कई आउफीसर बड़े बड़े सोहत देखते हैं फिर जो है आप लोग का डारेक्ट कमेंट देखेंगे तो समझेंगे कि हाँ भी यह इस्टूडेंट को परिशानिया हैं जो जो परिशानी हो प्लीज आप एट लिस्ट जो है यहां पे दर्ज कराईए वीडियो को जादा जादा शेयर करिए सरकार तक जो है बात पहुँचे ताकि सुधार हो सके बस पाल्टिक्स पार्टी पाल्टिक्स में पढ़के कोई फायदा नहीं है स्टूडेंट को चाहिए भईया फ्येर सिलक्शन बस सारी प्रॉसेश जो है ट्रांसपरेंट और फ्रेयर सिलेक्शन हो बस इतना ही कहना है UPPSC में भी बहुत सारे सुधार की जरूरत है जैसे बीपीएससी का जो भी लेटिस्ट केस खुला है ये UPPSC में भी बहुत जादा सुधार की जरूरत है बहुत सारी चीजों को सुधारा जाना चाहिए आरो यारो की वैकेंसी भी कई सारी पड़ी है वो भी जल्द से चल्दानी चाहिए कोविड में कई सारे लोगों को नहीं पेपर दे पायते है उनको भी एक एक स्ट्राटर मिलना चाहिए मेरे इसाब से तो यह अच्छा और बहुत जरूरी मुद्धा है यह प्लीज सरसंग्याल लीजिए प्लीज